तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है इस टाइप का आपको नोटिफिकेशन अगर आ रहा है तो समझ लीजी आपका जो रैम है वो बहुत कम है फोटोशॉप यूज करने के लिए और उसी के साथ का आपकी जो फोटोशॉप की जो स्क्राइड इसके वो फुल हो चुकी है तो सबसे पहले यह जो नोटिफिकेशन है इसको मैं explain करता हूँ कि यह नोटिफिकेशन आपको क्यों आ रहा है मतलब इसका reason क्या है क्योंकि आपको सब लोग इसका solution तो बता देगे कि लेकिन इसका reason नहीं बताएंगे लेकिन जब आपको इसका reason पता चलेगा ना तब solution रहते हैं और उसी किसा सब तरीका औरी फाइल होते हैं मतलब जैसे ही आप photoshop use कर रहे हो आपके photoshop मतलब आपकी जो c drive होती है डी drive होती है उसमें कुछ files store हो रही होती है और वो अगर drive में full हो जाए तो आपको इस type का notification आता है ठीक है तो जब आपकी c drive भर जाए तो आपको स rate में जाना है और preference पर click करके आपको general में जाना है सबसे पहले देखिए इसका ही shortcut है control के okay general में जाने के बाद में आपको यहां पर आना है performance में अब देखिए सबसे पहली चीज़ आपको performance में क्या करना है यहां पर जो 74% यहां पर आपको 75 तक तो कम से कम रखना है अब मैंने आपको 74-75 रख दिया है लेकिन समझो अगर कम है तो इसको बढ़ा देना है यह हुआ हमारा first step अब आपका second step है अगर आपके computer में graphics card है तो इसको यहां पर check कर देना है अगर आपने यहां पर check mark आपका नहीं है तो फिर आपके अंदर graphic card तो है लेकिन उसका Photoshop में use नहीं हो र मैंने already 3 select कर रखें अब देखें मैंने जैसे कि आपको start में बताया जैसे आपका c drive full होगा आपका जो files है catch file और recovery file हो जाएगा d में तो आपको क्या कर देना है कम से कम 3-4 file select करके ही रखने उससे क्या हो जाएगा जब आपका data c में full हो जाएगा तो automatically d में save होगा जब आपका e full हो जाएगा तो automatically 1 में होगा ठीक है तो इस तरही किसा आपके drive जो है वो select कर लेने आपको और उसके बाद में आपको okay कर देना है ठीक है okay करने के बाद में आपको photoshop को close करना है और फिर से start को रहेगी तो आपका यह problem solve हो जाएगा अगर फिर भी नहीं हो रहा है तो आपन भी है या फिर code to do है तो आपको RAM बढ़ा लेना होगा लेकिन 99.99% cases में यह आपका 100% सही solution है so I hope आपके वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया है तो चाहिए वीडियो को like कर दीजिए और अगर हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को subscribe कर दीजिए और प्लीज मुझे comment में बताइए कि आपको अगला वीडियो किस topic पी चाहिए अगर आप मुझे Instagram पर follow नहीं करते हो तो Instagram पर follow को Instagram का link में description में दिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है वहाँ से आप मुझे Instagram पर follow कर सकते हो वहाँ पर में stories वगरा post वगरा डालता रहे तो तो वहाँ पर भी